यादे वी सर्व भूतेशु मा चंद्र घंटा रूपे निसंस्थिता नमस्तस्ये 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 नमोनमहा जैवादादी नमस्कार सभी दर्शकों को नवरात्री पर्व की हार्दिक शुपकाने मैं आपके साथ निहावर्मा आज नवरातर का तीसरा दिन है और आज के दिन मा के सब रूप चंदर घंटा की पूझा अरशना होती है नो दिनों तक चलने वाली नवरातरी के दोरान मा के नो रूपों की पूझा की जाती है मा का तीसरा रूप राक्षसों का वद्ध करने की लिए जाना जाता है मान्यता है कि वह अपने भक्तों के दुखों को दूर करती हैं इसलिए उनके हातों में तलवार, त्रिशूल, गदा और धनुश होता है इनकी उत्पत्ती ही धर्म की रक्षा और संसार से अंधकार मिचाने के लिए हुई है मान्यता है कि मा चंदरगंटा की उपासना साधक को अध्यात्मिक और आत्मिक शक्ती प्रदान करती है नवरात्री के तीसरे दिए माता चंदरगंटा की साधना कर दुर्गा सब्तश्वति का पाट करने वाले उपासत को संसार में यश, कीर्थी और सम्मान मिलता है राक्षसो का नाश करने के लिए माता दुर्गा ने अपने इस चंदरगंटा सब्रूत को धारन किया था उस वक्त महिशासूर नामक असूर का बहुत आतंक था महिशासूर देवराज इंदर के सिंहासन पर बैठना जाता था और स्वर्ग लोग पर राज करने के लिए उसकी इच्छा थी महिशासूर की इस इच्छा से देवता बहुत परेशान हो गए थे देवता तीनों देवो भ्रमा, विश्रु और महेश के पास गए देवताओं की इस समस्या को सुन कर तीनों देवों को बहुत क्रोध हाया इन तीनों के क्रोध की वजह से मुह से जो उर्जा उत्पन हुई उससे एक देवी अवत्रित हुई सभी देवताओं ने देवी को अपने अपने अस्त्र दिया देवराज ने देवी को एक घंटा दिया सुर्य ने अपना तेज और सवारी की ने सिंग को दिया माचंदर घंटा ने असुर महिशा असुर का अंत कर दिया और देवताव को उसके आतंक से मुक्त करवाया मा चंदर घंटा का सबरूप अत्यंत सोम्य एवं शांती से परिपून है मा चंदर घंटा और इनकी सवारी शे दोनों का शरीर सोने की तरह चमकीला है दसों हातों में कमल और कमंडल के अलावा अस्त्र शस्त्र है माथे पर बना आधा चांद इनकी पहचान है इस अर्ध चांद की वज़े से इने चंदर घंटा कहा जाता है अपने वहन सिह पर सवार मा का यह सवरूप युद्ध वो दुष्टों का नाश करने के लिए तक पर रहता है चंदर घंटा को स्वर की देवी भी कहा जाता है नवरात्री के तीसरे दि मा चंदर घंटा की पूजा की वूख खास कर लाल रंग के फूल चड़ाए इसके साथ ही फल में लाल सेप चड़ाए भोक चड़ाने के दोरान और मंतर पढ़ते वक्त मंदिर की घंटी जरूर बचाए क्योंकि मा चंदर घंटा की पूजा में घंटे का बहुत महत्व है मान्यता है कि घंटे की ध्वनी से मा चंदर घंटा अपने भक्तों पर हमेशा अपनी कृपा बरसाती रहती है मा चंदरगंटा को दूद और उससे बनी चीजों का भोग लगाए और इसी का दान भी करें मा चंदरगंटा को मखाने की खीर का भोग लगाना श्रेसकर माना गया है मानिता है कि ऐसा करने से मा खुश होती है और सभी दुखों का नाश करती है सभी मंदिरों में नवरात्री पर्व की धूम है वही करनाल में लोग भड़ी श्रधा के साथ मंदिरों में जाकर माता के दर्शन प्राप्त कर रहे हैं नवरात्र के तीसे दिन आपको ले चलते हैं माता रानी के मंदिर में तो जानते हैं पुजारी जी ने नवरात्र पर्व को लेकर क्या चान करें नमस्कार आप देख रहे हैं समाचार एक्स्प्रेस और ये तश्वीरे नवरात्रों के दूसरे दिन माता मनसा देवी मंदिर नावटी रोड से इस बार क्रोना के चलते मंदरों में बीड बहुत कम आ रही है परंतु यह बहुत प्राचिन मंदिर है यहाँ पर सोशल डिस्ट खेंसिंग का ध्यान रखते हुए कुछ शरदालों पहुचे हैं यहां तो जी सरदालों बोट दूर से आपि पहले बहुत ज्यादा आथे थे अपकी बार तो पुराने भी थे वह भी नहीं है आपके बार यहां पे कनी भीड नहीं है दूंचार दूंचार लोग चल रहे है कितना प्राचिन मंदिर है यह तो जी है इनके पेले ही है। दाता पर दाता उससे चला रहा है जी मानता बहुत है इस मंदिर है। तो अब की बार इतने दिनों में यहां इतना डीड कम हुए है। हम ने तो अपनी जीत्तिगी में रेली बार देखाएं जी हम राज तक मतलब इतना बहुत भीड होती है जी यहां पर यह क्रोना के कारण बहुत भीड कम हो चुकी यह लोग कोड़ा सा कत्रा रहे हैं मंधिर में आते हो जो उच्छे नवरात्रों का संदेश देना चाहोगे ल और इचरली बार तो नवरात्रों में लोग डाउनी लग्या था और इस बार तो मतलब 10% ही लोग हैं कोई बीड बड़का कोई कुछ नहीं और ना ही ओर करोना भी खतम नहीं हुआ है तो लोग अपनी सेफटी करके मंदिर में आना किये ज्यादा कम से कम बीड करें ज्यादा तो अपनी सेफ्टी अपने आत्मी होती है तो बीड नहीं है इस बार तो अभी तक तो जी कुछ नहीं है तो जी चड़े लोग हैं पांच-चार लोग आगे तो खली है तिल्कुल मतली तो आज कौंशा दिन है आज दूसरा दिन है तो नवरात्रों के बारे में कुछ कहना चाहोगे अपना संदेश देना चाहोगे तो बस ये संबल के अपना नवरात्रों का तोहार मनाई ज्यादा भीर को रखका ना करें और हैपी नवरात्री ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें घन्यवाद स्वेट अन्यवाद